नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। एरिक मेडहस नाम का लड़का जो बहुत ही कम उम्र में इस दुनिया से चला गया था और उसके जाने के बाद उसके माँ ने एक ऑटोमेटिक राइटर के संपर्क कर करके अपने बेटे से उसने मतलब आत्मा के साथ संपर्क किया और उसको बहुत ही महत्वपूर्ण ऐसी बातें पूछी और उसके बेटे ने भी, एरिक ने भी बहुत ही अच्छे से उसको जवाब दिया। आज के इस भाग में एरिक हमसे ये कहता है दोस्तों कि उसने एक महिला की मतलब थोड़ी सी कहानी कही है। उस महिला के बारे में उसने ये कहा है कि उसने अपने मतलब वो महिला अपने बेटी के साथ रहती थी और उसकी जो बेटी थी वो बहुत ही अच्छे से उससे प्यार करती थी और इस महिला का डिवोर्स हुआ था, ये अकेले ही अपने बेटी को संभालती थी, मतलब वो एक सिंगल मदर थी। और उसके बाद क्या हुआ, उसकी जो बेटी है उसको अचानक कोई बीमारी हो गई और वो इस दुनिया से चली गई। और उसके जाने के बाद इसकी, इसको भी मतलब कुछ बीमारी हुई और ये भी मतलब बेचारी किसी तरीके से अपनी ज़िंदगी जी रही थी महिला, और वो एकदम ज़िंदगी से परेशान हो गई थी। एक तो उसका मतलब डिवोर्स हुआ था, बाद में किसी तरीके से अपने बेटी को वो संभाल रही थी और जिससे वो सबसे ज़्यादा प्यार करती थी वही उसको छोड़कर चली गई और ये भी आज मतलब बीमार रह रही है। तो उसने एक दिन ऐसे ही सोचा कि मैं खुदकुशी कर लेती हूँ क्योंकि अब मुझे जीना नहीं संभव। इन सारी बातों से वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई थी। एरिक हमसे ये कहता है कि ऐसे समय में उसने उस महिला के मन में कुछ ऐसे विचार डालने की कोशिश करी कि तुम इंटरनेट पर कुछ ऐसी चीज़ों का संपर्क करो या फिर कुछ ऐसी चीज़ें ढूंढने की कोशिश करो कि जहाँ पर अपने उसके मतलब पालकों ने, माता पिता ने अपने बच्चे को खोया है। तो ऐसे समय में वो विचार उसने बहुत बार डाले और एक बार उसके मन में, उस महिला के मन में मतलब ऐसे लिया कि हाँ मैं इंटरनेट पर यह सर्च करती हूँ। और उसके बाद दोस्तों इंटरनेट पर उसने सर्च किया और सबसे पहले एरिक की जो माँ है एलिसा मेडहस, उसका ब्लॉग, उसकी जो वेबसाइट है वो उसके सामने आई। और कैसे होता है दोस्तों कि जैसे कोई हमें कुछ समझाने की, हम किसी दुख में है और कोई हमें समझाने की कोशिश करे तो हम उसकी बात इतने अच्छे से नहीं सुनेंगे, लेकिन जब हमें ये पता चले कि सामने वाला जो इंसान है उसका जो दुख है वो सेम हमारे जैसा है, तो ऐसे समय में वो जो इंसान है वो थोड़ा सा अपना लग, लगने लगता है हमें। तो उस महिला के साथ भी वैसे ही हुआ। जो एलिसा मेडहस है उसने भी अपने जवान बच्चे को खोया था, तो उसको उसकी जो बातें हैं वो कहीं ना कहीं मेरे ही कोई बहन या फिर मेरे ही जैसा कोई एक इंसान मुझे कह रहा है ऐसे लगा। और उसने सारी बातें वो पढ़ी जो भी उसने अपने ब्लॉग में लिखी थी, जो भी मतलब एक किताब है my son and Afterlife, इस तरीके से उसने सारी जो बातें हैं वो पढ़ी कि आखिर मृत्यु के बाद उनके बच्चे का क्या हुआ होगा, वो हमसे आखिर क्या चाहते हैं। तो इन सारी चीज़ों से उनको ये पता चला कि उसकी जो बेटी है उसकी आत्मा भी उससे यही चाहेगी कि वो अपने लाइफ में जितना हो सके उसको सर्वाइव करने की कोशिश करे। हाँ, ये उसका जो जीवन था वो बहुत ही ज़्यादा दुखमय था, लेकिन हमेशा ही ऐसे दिन नहीं रहने वाले। उसके पड़ोसी वगैरह वो भी उसको हो सकता है कि बाद में अच्छे से मदद करे, लेकिन तुम्हें ऐसे वक्त में सुसाइड ऐसे नहीं करना, क्योंकि अगर तुम सुसाइड करोगे तो इसका मतलब एक नतीजा या फिर इसका जो रिजल्ट है वो यही निकलेगा कि आगे फिर से ऐसे ही दुख का तुम्हें सामना करना पड़ सकता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं उस महिला को पता चली।
और उसने सुसाइड करने का जो भी विचार था उसको त्याग दिया और जितना हो सके आज वो पॉजिटिविटी से जीवन में आगे बढ़ रही है। उसके पड़ोसी हो, उसके फ्रेंड्स हो, उसके रिश्तेदार हो, आज बहुत ही अच्छे से उसको मदद करने की कोशिश कर रहे हैं और आज वो खुद ही खुश नहीं है बल्कि और भी जो डिप्रेशन में जो लोग जी रहे, जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है, उनको भी वो आज मदद करने की कोशिश कर रही है। तो एरिक इस तरीके से बहुत सारे लोगों को उसने मदद की है, जो लोग सुसाइड के बारे में सोच रहे हो, जो लोग जीवन में अपने बहुत ही ज़्यादा दुखी है, उनको वो मदद करने की कोशिश कर रहा है। तो ऐसी जो चीज़ें हैं दोस्तों, हम सबको यही सिखाती है कि हमारे जीवन में जो भी दुख है उससे मतलब हमें कभी भी ऐसे सुसाइड के बारे में नहीं सोचना। उस दुख में जितना हो सके आप जीवन में आगे बढ़ना। आपके जो जीवन में ऐसे कभी भी नहीं है कि ऐसे ही दिन हमेशा रहने वाले हैं। जैसे उस बूढ़ी महिला के सामने उस वक्त कोई भी नहीं था, लेकिन आज उसके साथ पूरा समाज है, वो बहुत ही अच्छे से अपना काम कर रही है। अपने विचारों से, अपने अच्छे पर व्यवहार से उसने अपने लोगों को जमा किया है, जो लोग उसको बहुत ही ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं। तो इस तरीके से अगर आप अच्छे तरीके से लाइफ में आगे बढ़ोगे तो हो सकता है चार पांच लोग आपको बुरे मिले, लेकिन आपको अच्छे भी लोग मिलेंगे और वो आपको पग पग पर बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, मोरल सपोर्ट करेंगे। इसलिए जितना हो सके आशा के साथ आगे बढ़ना, आपका जो जीवन है हमेशा ऐसा ही दुख भरा नहीं रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों एरिक ने जो भी और भी महत्वपूर्ण बातें कही है उससे हम क्या सीख सकते हैं, इसको हम बहुत ही अच्छे से अगले भी भाग में ज़रूर देखेंगे। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।